Hello Everyone, Welcome to our alumni Classage Studentsиться. Today, we will read our English grammar books 8 Chapter Articles Use of Indefinite Articles A, A.N. Students, we are知 facto where definite articles and how definite article which we've read off sociedade frame, and often where definite articles are A and A.N. We will know our indirect article. करेंगे let's see we use a रहे का यूज करते हैं when a word is beginning with a consonant sound देखे नाँन वर्ड जब रहे कॉंसोनेंट साउंड से स्टार्थ होता है उसका अंहीं इंग्लीज में ही हम नहीं देखें कि हैं या वोवल्स है वरकि हम उसका हिंदी उसका जो हिंदी साउंड निकलता है तो उसे देखें जदी वह कॉंसोनेंट है तो उससे पहले हम एका यूज करेंगे देखिए य एक याग तो वाई गया है इंगलिस में वाई को देखें तो यह भी इंगलिस में भी एक कॉंसोनेंटी है लेकिन और हिंदी में देखें तब भी एक कॉंसोनेंटी है तो इससे पहले हम ए यूज करेंगे लेकिन जो यू है देखें यू जो है ये यू इंगलिस में ए ए आई ओ यू ये फाइब वोवल्स होते है तो ये यू तो वैसे क्या है व हमें हिंदी साउंड उसका निकाल के लिख के देखना है कि हिंदी साउंड क्या है नहीं कि उसका इंगलिज का फस्ट वर्ड देखके हम करेंगे वी यूज ए एन फेन ए जैसे ए याग है ए होश ए यूनिवर्सिटी ए कैट ए यूरोपियन ए फोन ए बुक ए टीचर सेकिंड है भी यूज ए एन वेन ए वर्ड इस बिइनिग विदे वोवल साउंड ए एन का यूज करते हैं जब कोई नाउन होती है वो वोवल साउंड से स्टार्ट होती है देखिए ओ आरे एन जी ओरेंज यहाँ पर ओ क्या है इंगलिस वर्ड भी वोवल ही है ले और हिंदी म होगा तो ए एन यूज कर देंगे यहां अम्डेला यह भी वोवल साउंड है तो एन यूज कर देंगे देखिए यहां ओनेस्ट में तो देखिए एच जो है एच वैते इंगलिस के अकोर्डिंग तो एक निकलेंट है लेकिन इसका जब हिंदी इसकी साउंड निकलेंगे त एन आर्टिकल ओके एन एन एपल एन हावर देखिए इसमें भी एच जो है इसका वोबल साउंड निकल रहा है तो इससे पहले एन यूज करेंगे नेक्स्ट है एन अगली मैन ओके ओमिशन ओफ डेफिनेट आर्टिकल दी तो देखिए ओमिशन का मतला है कि यहाँ पर दा आर्टिकल का यूज नहीं होगा वैसे हमने रिऊस पहले डीट किये थे इनसे पहले राटिकल यूज ओता है लेकिन इसमें भी कुछ ऐसे अपुआगसे हैं जिनसे पहले राटिकल का यूज नहीं होगा we do not use article यह जो हम कुछ rules read करेंगे तो इनके according यहाँ पर the article का use नहीं होगा when proper noun as the names of cities, countries, streets, materials, persons, months and week हमने read किया था कल कि countries के names से पहले दाका यूज करते हैं लेकिन single country किसी personal country का name आता है तो उसके लिए हम the use नहीं करेंगे वो हमने read किया था कि किसी plural names की country plural country होती ही जैसे USA, UK जो संग होता है तो ऐसे देशों से पहले हम क्या करेंगे the article use करेंगे लेकिन किसी single या personal जो person जो होती है proper जो होती है proper nouns जैसे कि कोई भी proper city होती है, country होती street, material, person या month इन से पहले हम the article use नहीं करेंगे दा दहली देखिए, दहली जो है यह only single एक country का city का नहीं है तो इससे पहले हम the article use नहीं करेंगे यह जो कर्ट मार्ट लगा हुआ है इसलिगा हुआ है कि यहाँ पर कोई भी article use नहीं होगा इन से पहले, यह मुंबई जो है देखिए, यहाँ इससे पहले भी कोई article use नहीं होगा Sunday, week के नाम के पहले भी हम कोई article use नहीं करेंगे और किसी के नाम से पहले भी जैसे दा नहरूजी इस तरह किसी के नाम से पहले भी article use नहीं करेंगे दा जनवरी, months के नहीं से पहले भी article use नहीं होगा गांधी मार गिये का है स्ट्रीट का नेम है तो इससे पहले भी कोई अर्टिकल यूज नहीं होगा, ओके, सेकिंड है, but in some situations, लेकिन कुछ हिस्थितियों में, we use the before proper noun, कुछ conditions ऐसी होती है, जहां पर हम proper noun से पहले दाखा यूज भी करते हैं, if the, if the is used before proper noun, यदि proper noun से पहले दा यदि हम दा आर्टिकल यूज कर देते हैं, तो common noun में change हो जाता है, तो हम इस sentence में common noun में change करके, कोई sentence ऐसा बनाना हो, तो वहां पर हम दा आर्टिकल यूज कर सकते हैं, जैसे काली दास इज, दा सेक्सपियर ओफ इंडिया, लेकि सेक्सपियर जो है, ये किसी का present noun, proper noun तो है किसी का नाम है सक्सपियर, लेकिन काली दास को इसके तुलना की गई है काली दास की सेक्सपियर से, इसलिए ये common noun में चला जाता है, और इसने सेक्सपियर से पहले दा आर्टिकल यूज कर दिया, वैसे हम काली दास की तो नहीं किया, क्योंकि ए प्रोपर नाउन है, लेकिन स्विट जल लेंड उपादी दी गई कि स्विट जल लेंड से कंपेर की गई है बट वी से लेकिन हम कहते हैं वी प्रेज दा होनेश्टी ओफ हैनीवन पैंटी इज एफाइन आर्ड वैं नेम्स ओफ माटेरियल सार्यूर्ड गोल्ड इस दा मोस्ट वैल्यूएवल मेटल लेकिन मोस्ट तो देखिए सुपर्लेट्व डिग्री आ गई और हमने जीड किया था लास्ट वीडियो में कि सुपर्लेट्व डिग्री से पहले दा अर्टिकल यूज होता है बट वी से लेकिन हम कहते हैं दा कोटन ओफ एजिप्ट इज फेमस एर्विवेहर देखिए यह पता रहा है इसलिए इसमें दा अर्टिकल यूज किया गया है तो कुछ ऐसे आप वात्स भी मिलेंगे जिनमें रूर के अकोर्डिंग उससे भी अलग जाकर के उसके यूज किया जा रहा है तो स्ट्रेंट्स यह आपके चैप्टर्स कम्प्रीट हो चुका है तो उनके रू जो रीड करें कोई प्रोग्लम होतों कंसल्ट करें इसके कुछन अंसर आपको नेक्स्ट वीडियों सेंट कर दे जाएंगे ओके थेंक्स